हेलो एवरीवन, मैं धीरज आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं SSC CGL tier 1 2023 की 19 July shift 3 के सभी क्वेश्चन को। तो चलो शुरू करते हैं। अब पहले क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कि the third proportional between 25 and 35 is, हमसे कह रहा है कि 25 और 35 के बीच का तृतीयानुपात क्या होगा। अब क्योंकि हम जानते हैं कि जब हमारे पास दो नंबर ए और बी हो और हमसे पूछा हो कि इन दोनों के बीच का थर्ड प्रोपोर्शनल क्या होगा, तो वो क्या होता है, बी स्क्वायर अपॉन ए होता है। अब यहाँ पर हमसे पूछा कि 25 और 35 के बीच का थर्ड प्रोपोर्शनल क्या होगा, तो वो क्या होगा, 35 का स्क्वायर अपॉन 25, यानी 35 का स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, 35 इंटू 35 लिख सकते हैं। और ये यहाँ पर आ जाएगा 25, 5 से जाएगा 5 बार, 5 से जाएगा 7 बार, और 5 से ये अगेन यहाँ पर 7 बार जाएगा, तो सत्तो सत्तो क्या हो जाएगा 49। यानी जो थर्ड प्रोपोर्शनल होगा बिटवीन 25 एंड 35 वो क्या होगा, 49 होगा। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि in triangle ABC similar है ट्रायंगल पी क्यू आर के, if triangle ABC similar है ट्रायंगल पी क्यू आर के। हमसे यहाँ पर कहा गया है कि हमारे पास दो त्रिभुज है ए बी सी है और एक पी क्यू आर है, और ये दोनों ट्रायंगल क्या है, सिमिलर ट्रायंगल है। और आगे कहा गया कि ए बी बराबर क्या है, 4 सेंटीमीटर है, ये हमारा 4 है। पी क्यू बराबर कितना दिया, 6 सेंटीमीटर दिया है। क्यू आर की वैल्यू क्या दी है, 9 दी है, और आर पी की वैल्यू क्या दी है, आर पी हमें 12 दिया है। Then find the perimeter of triangle A B C. हमसे पूछा है कि ट्रायंगल ए बी सी का पेरीमीटर क्या होगा। अब क्योंकि हम जानते हैं कि पेरीमीटर क्या होता है, ट्रायंगल का पेरीमीटर होता है कि तीनों साइड का सम हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें एक साइड तो दी है, यहाँ पर हमें दूसरे दो साइड यहाँ पर नहीं दी है, तो हमें ये पहले सबसे पहले ये दोनों साइड निकालनी पड़ेगी, तभी हम बता पाएंगे कि इस ट्रायंगल का पेरीमीटर क्या होगा। अब यहाँ पर हमें एक कंडीशन की दी है कि ट्रायंगल ए बी सी similar है ट्रायंगल पी क्यू आर के। हम जानते हैं कि जब दो ट्रायंगल आपस में सिमिलर होते हैं तो उनकी जो करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो होता है वो हमेशा सेम होता है। तो उसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, जैसे कि हमारे पास यहाँ पर एक ट्रायंगल पी क्यू आर जो दिया है, यहाँ पर साइड दी है, तो यहाँ पर हम साइड का जो रेशियो देखेंगे वो क्या है हमारे पास, यदि हम 3 से डिवाइड कर दे तो ये क्या हो जाएगा, तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, यानी कि हमारे पास जो साइड का रेशियो आ रहा है यहाँ पर वो क्या आ रहा है, 2 3 4 आ रहा है। अब क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर है, अब सिमिलर है तो ये सिमिलैरिटी की प्रॉपर्टी से हम कह सकते हैं कि यहाँ पर भी जो साइड का रेशियो होगा वो क्या होगा, 2 3 4 होगा। ये हम सिमिलैरिटी की प्रॉपर्टी से कह सकते हैं कि हमारे पास जो साइड का रेशियो वो क्या होगा, 2 3 4 के अनुपात में होगा। अब यहाँ पर हमें एक चीज़ दिख रही है कि 2 की वैल्यू क्या है, 4 है, तो यहाँ से एक यूनिट की वैल्यू क्या आ जाएगी, 2 आ जाएगी। जब एक यूनिट की वैल्यू 2 है तो इस 3 यूनिट की वैल्यू क्या होगी, 6 होगी, और इस 4 यूनिट की वैल्यू क्या होगी, 8 होगी। अब हमारे पास तीनों साइड पता चल गई यहाँ पर, ये हमारे पास ये वाली साइड 4 है, ये वाली साइड 6 है और ये वाली साइड क्या है, 8 है। अब पेरीमीटर हमसे पूछा है तो हम क्या करेंगे, इन तीनों साइड का सम कर देंगे, तो 8 और 4 12 और 6 18, यानी हमारा जो पेरीमीटर होगा वो क्या होगा, 18 होगा।
अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि ये हमारे पास एक एक्सप्रेशन दिया है और इसकी वैल्यू क्या है 158 के बराबर है। हमसे कह रहा है कि then find the value of question mark. हमें इस क्वेश्चन मार्क की वैल्यू यहाँ पर बतानी है, जो यहाँ पर ही क्वेश्चन मार्क है। अब यदि इस क्वेश्चन मार्क को अगर हम एक्स मान लेते हैं तो इस एक्सप्रेशन को हम किस तरीके से लिख सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास क्या दिख रहा है, पैंसठ परसेंट दिख रहा है, तो सिक्सटी फाइव अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, थ्री फिफ्टी हो जाएगा। और क्वेश्चन मार्क को मैंने एक्स मान लिया तो ये क्या हो जाएगा, एक्स, यहाँ परसेंटेज तो एक्स अपॉन हंड्रेड यहाँ पर हो जाएगा और यहाँ पर टू फिफ्टी प्लस, अब यहाँ पर ये परसेंट हटेगा तो ये हमारी ये दो जीरो चली जाएंगी और बारह चौक कितना हो जाएगा, अड़तालीस हो जाएगा। तो यहाँ पर ये क्या आ जाएगा, फोर्टी एट, और ये किसके बराबर होगा, वन फिफ्टी एट के बराबर होगा। अब एक जीरो से हमारी एक जीरो चली जाएगी। अब इन दोनों संख्याओं का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, पचपन पच्चीस की पाँच हासिल दो आएगा, पाँच छः तीस और पाँच तीन पंद्रह, और तीस और पंद्रह क्या हो जाएगा पैंतालीस, पैंतालीस और दो सैंतालीस की चार हासिल सात हो जाएगा, और तीन छः अठारह, अठारह चार क्या हो जाएगा बाईस हो जाएगा। यानी इन दोनों संख्याओं का जो मल्टीप्लिकेशन आएगा वो क्या आएगा हमारे पास बाईस पचहत्तर आएगा। अब डिनोमिनेटर में हमारे पास टेन है तो टेन से जब इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास यहाँ पर क्या आ जाएगा, एक पॉइंट आ जाएगा। यानी इन, इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी, दो सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच होगी। अब यहाँ पर अगर हम देखें जीरो से एक जीरो जाएगा, पाँच से पाँच बार जाएगा, पाँच से यहाँ पर कितनी बार जाएगा, ये दो बार जाएगा, यानी यहाँ पर क्या बनेगा फाइव एक्स बाई टू बनेगा। अब फोर्टी एट अगर हम यहाँ पर ले जाएंगे तो ये कितना बचेगा हमारे पास, एक सौ दस बचेगा यहाँ पर। यानी कि फाइव एक्स बाई टू की जो वैल्यू आएगी वो किसके बराबर आएगी, फाइव एक्स बाई टू को इधर ले जाएंगे और इसको इधर ले जाएंगे हम। तो यहाँ पर दो सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच में से एक सौ दस जाएगा तो हमारे पास क्या बचेगा, पाँच यहाँ पर बचेगा, सात एक एक, यानी एक सौ सत्रह पॉइंट पाँच बचेगा। अब पाँच से इसको डिवाइड करेंगे तो कितनी बार जाएगा, पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह, पचपन पच्चीस, यानी तेईस पॉइंट पाँच के बराबर आएगा। तो यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, टू का मल्टीप्लाई इसमें होगा तो क्या हो जाएगा यहाँ से तेईस दूनी चालीस और पॉइंट फाइव इंटू टू ये क्या हो जाएगा सैंतालीस हो जाएगा। यानी जो एक्स की वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, सैंतालीस आएगी। तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू क्या होगी हमारी, फोर्टी सेवन होगी। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि to have a surface area of nine pi square units of a wall, what should be the diameter in units of the wall. हमसे कह रहा है कि डायमीटर क्या होना चाहिए जिसके लिए सरफेस एरिया वॉल का हमारा नाइन पाई स्क्वायर यूनिट के बराबर। अब क्योंकि हम जानते हैं कि जो सरफेस एरिया होता है हमारा किसी वॉल का वो क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होता है। यानी फोर पाई आर स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, नाइन पाई के बराबर होगी। तो पाई से हमारा पाई जाएगा तो आर स्क्वायर की वैल्यू जो आएगी वो किसके बराबर आएगी, नाइन बाई फोर के बराबर आएगी। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि आर की वैल्यू क्या होगी हमारे पास थ्री बाई टू होगी। अब आर की वैल्यू क्या होगी, थ्री बाई टू होगी। और डायमीटर हमारा क्या होता है, ट्वाइस ऑफ रेडियस होता है, यानी क्या हो जाएगा डायमीटर टू इंटू थ्री by two हो जाएगा, जो किसके बराबर आएगा, तीन के बराबर आएगा। यानी जो हमारा डायमीटर होगा वो क्या होगा, तीन यूनिट होगा। तो इस तरीके से इसका आंसर क्या हो जाएगा, तीन इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ गलत दिया, वन पॉइंट फाइव नहीं होगा, तीन होगा इसका आंसर।
अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि दो व्यक्ति एक वृत्ताकार ट्रैक पर विपरीत दिशाओं में 20 मीटर पर सेकंड और 30 मीटर पर सेकंड की चाल से दौड़ना शुरू करते हैं। यदि वृत्ताकार पथ की परिधि 100 मीटर है तो ज्ञात कीजिए कि वे एक दूसरे को कितने अलग अलग बिंदुओं पर पार करेंगे। ठीक है, यह हमें यहाँ पर बताना कि कितने अलग अलग पॉइंट पर वो मिलेंगे, यानी कि how many distinct point they will cross each other, कितने डिस्टिंक्ट पॉइंट पर वो एक दूसरे को क्रॉस करेंगे यह हमें बताना। और यहाँ पर हमें एक सर्कल दिया है जिसकी जो सरकमफेरेंस है, जो लेंथ है वो कितनी दी है हमें, हंड्रेड मीटर यहाँ पर दी है। और दो यहाँ पर पर्सन है जो बीस मीटर पर सेकेंड और तीस मीटर पर सेकेंड की चाल से दौड़ रहे हैं, यानी उनकी स्पीड क्या है ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड और थर्टी मीटर पर सेकेंड है। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हम यहाँ पर क्या स्ट्रेटजी अपना सकते हैं कि यदि मान के चलो वो दोनों यहाँ से जर्नी अपनी स्टार्ट कर रहे हैं तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, वो टाइम निकालेंगे जहाँ पर यदि वो यहाँ से जर्नी स्टार्ट कर रहे हैं तो यहाँ पर कितने समय बाद मिलेंगे, तो वो यदि हम टाइम निकाल लें, फिर उसके बाद हम निकालेंगे कि हमारे पास वो या, जब यहाँ से एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो वो कितने सेकंड बाद मिलेंगे। तो हम क्या करेंगे, वो जो हमारे पास टाइम आएगा जहाँ से पर ये दोनों फिर से इस पॉइंट पर मिल रहे हैं, उस टाइम में हम क्या करेंगे, वो वाले टाइम से डिवाइड कर देंगे जहाँ पर भी दोनों अपोजिट डायरेक्शन जब मूव कर रहे हैं किसी भी पॉइंट पर मिल रहा है, तो हमारा क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ पॉइंट्स आ जाएंगे जहाँ पर वो दोनों क्रॉस करेंगे। तो हम यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे, हम हम निकालेंगे टाइम यहाँ पर वो वाला। अब जैसे यहाँ पर पहले वाले पर्सन की जो स्पीड दी है वो ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड दी है, यानी अगर हम यहाँ से कहना चाहें कि जो पहला वाला पर्सन होगा उसको ये चक्कर कंप्लीट करने में कितना समय लगा होगा, तो क्या होगा, हंड्रेड अपॉइंट ट्वेंटी होगा। और दूसरा वाला पर्सन होगा उसे ये चक्कर कंप्लीट करने में जो समय लगा वो क्या होगा, हंड्रेड अपॉन थर्टी होगा। तो यहाँ से जो टाइम निकल के आएगा यहाँ पर पाँच सेकंड का निकल के आएगा और यहाँ से टेन बाय थ्री सेकंड का निकल के आएगा। यानी कि पहले वाले पर्सन को पूरी साइकिल को कंप्लीट करने में पाँच सेकंड का समय लगता है और दूसरे वाले पर्सन को पूरी साइकिल कंप्लीट करने में दस बाय तीन सेकंड का समय लगता है। अब यदि मैं लिखना चाहूँ कि शुरुआती बिंदु पर बिंदु पर आने का समय, शुरुआती बिंदु पर मिलने का जो समय होगा वो क्या होगा हमारा, वो होगा इन दोनों का एलसीएम, यानी LCM of five comma ten by three होगा, क्योंकि पहले वाला पर्सन पाँच सेकंड में पूरा साइकिल कंप्लीट करता है, दूसरा वाला पर्सन दस बटे तीन सेकंड में साइकिल कंप्लीट करता है। यार यदि वो यहाँ पर अगर इस पॉइंट से स्टार्ट करते हैं तो कितने समय बाद मिलेंगे, वो क्या होगा, एलसीएम ऑफ पाँच कोमा दस बटे तीन होगा, जो किसके बराबर आएगा, दस के बराबर आएगा। क्योंकि एलसीएम फ्रैक्शन का एलसीएम क्या होता है, ऊपर वाली संख्या का एलसीएम होता है, नीचे वाली संख्या का एचसीएफ होता है। पाँच कोमा दस का एलसीएम क्या आएगा, दस आएगा, और इनका एचसीएफ क्या आएगा, वन आएगा। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, एलसीएम दस आ जाएगा। यानी कि वो कितने सेकंड बाद अपने शुरुआती बिंदु पर लौट कर आएंगे, यानी मिलेंगे वो दस सेकंड बाद मिलेंगे। अब हम यहाँ पर वो वाला टाइम निकालेंगे जहाँ पर ये दोनों जब एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं वो किसी बिंदु पर मिलेंगे, वो वाला टाइम निकालेंगे। तो वो वाला टाइम क्या होगा, वो वाला टाइम होगा हमारी लेंथ, ये पूरी लेंथ कितनी हंड्रेड मीटर की है यहाँ पर, हंड्रेड अपॉन रिलेटिव स्पीड। अब रिलेटिव स्पीड क्या होगी, जो ये बीस मीटर पर सेकंड की चाल से दौड़ा है, तीस मीटर पर सेकंड अपोजिट डायरेक्शन मूव कर रहा है, तो जो रिलेटिव स्पीड होगी वो क्या होगी, ट्वेंटी प्लस थर्टी क्या हो जाएगी, फिफ्टी हो जाएगी। तो यहाँ से जो समय निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, दो सेकंड का समय यहाँ से निकल के आएगा। यानी वे किसी भी बिंदु पर हर दो सेकंड बाद मिलेंगे, यानी कि यदि वो इस डायरेक्शन अपोजिट डायरेक्शन मूव करता है तो हर वो दो सेकंड बाद एक दूसरे से मिलेंगे। जैसे यहाँ पर वो दोनों मिलेंगे तो ये समय जो होगा वो दो सेकंड होगा, फिर इसके अगले दो सेकंड बाद फिर से वो मिलेंगे हमारे पास, तो ये हमारा कोई पॉइंट होगा। फिर इसके अगले दो सेकंड बाद वो कहीं यहाँ पर पॉइंट पर मिलेंगे तो ये हमारा भी दो सेकंड का होगा। फिर इसके दो सेकंड बाद वो यहाँ पर कहीं पर मिलेंगे हमारे पास, ये भी दो सेकंड का हमारा समय होगा, और ये भी फिर क्या होगा, दो सेकंड का समय होगा। अब टोटल समय हमारा क्या दस सेकंड का है, पूरे मतलब जहाँ से शुरू किया वहाँ लौटने का समय कितना, दस सेकंड का। इस दस सेकंड में वो कितनी बार मिले हैं, दो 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 दो, यानी कितनी बार मिले, एक दो तीन चार पाँच। तो क्या हो जाएगा ना, यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, पाँच बार मिले हैं, तो नंबर ऑफ डिस्टिंक्ट पॉइंट क्या होंगे हमारे, पाँच होंगे। आपको अगर ये चीज़ समझ में नहीं आई तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं कि यहाँ पर जो हमारा समय आ रहा था शुरुआती बिंदु पर मिलने का समय, इसमें आप क्या करेंगे, वो वाले टाइम से डिवाइड कर देंगे जहाँ से वो दोनों किसी भी बिंदु पर मिल रहे थे। तो वो वाला टाइम क्या था, दो सेकंड था, तो दो से जब आप डिवाइड करोगे तो इसका आंसर क्या आएगा, पाँच इसका आंसर आएगा। तो इस तरीके से ये आंसर हो जाएगा इसका। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि Archana took a loan of this amount from a bank on twenty four January दो हज़ार बारह एट आठ फी तीन बटे चार percent per annum simple interest and paid it back on eighteen June दो हज़ार बारह। Find the total amount paid by Archana. हमें बताना है कि अर्चना ने टोटल अमाउंट कितना पे किया। उसके लिए सबसे पहले हमें क्या निकालना होगा, उसके लिए सिंपल इंटरेस्ट निकालना होगा कि अर्चना ने कितना सिंपल इंटरेस्ट पे किया। ठीक है, अब यहाँ पर हम देखेंगे कि उसने जो अपना लोन का अमाउंट लिया था चौबीस जनवरी से लेकर अठारह जून के लिए लिया था। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि कितने नंबर ऑफ डेज के लिए उसने लोन का अमाउंट लिया था। तो वो क्या होगा, जैसे कि यहाँ पर हम देखेंगे क्योंकि जनवरी का महीना हमारा जो होता है वो कितने का होगा, इकतीस का महीना होता है। तो यहाँ पर हम देखेंगे जब एक यहाँ पर हमारे पास कितने दिन बचे हुए हैं, यहाँ पर हमारे पास सात दिन बचे हुए हैं क्योंकि इकतीस का महीना होता है, सात हो गए। अब फिर उसके बाद क्या आएगा, फरवरी आएगा। तो फरवरी का जो महीना होता है वो अट्ठाईस का होता है। लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे क्योंकि दो हज़ार बारह वाला हमारा क्या लीप ईयर है, तो यहाँ पर नंबर ऑफ डेज कितने होंगे फरवरी में हमारे पास उनतीस हो जाएंगे। फिर उसके बाद मार्च वाला महीना आएगा, फिर मार्च में कितने होंगे, इकतीस दिन होंगे। उसके बाद अप्रैल आएगा, अप्रैल में हमारे पास कितने दिन होंगे, हमारे पास तीस दिन होंगे। फिर मई आएगा, फिर मई में हमारे पास कितने दिन होंगे, इकतीस दिन होंगे। और फिर जून, अब जून में उसने कितने तारीख तक लोन लिया था, अठारह तारीख तक लिया था, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, अठारह दिन आ जाएंगे। अब हम क्या करेंगे, इन सभी डेज का क्या कर देंगे, सम कर देंगे, और जो नंबर आएगा वो हमारा वो नंबर होगा जितने दिनों के लिए उसने लोन का अमाउंट लिया था। तो हम देखेंगे किसके बराबर आएगा, आठ और एक नौ और एक दस, उन्नीस और सात कितना हो जाएगा, छब्बीस के छः हासिल दो हो जाएगा, दो दो चार तीन सात तीन दस तीन तेरह और एक चौदह, यानी एक सौ छियालीस दिनों के लिए उसने यहाँ पर ये लोन का अमाउंट लिया था। नंबर ऑफ डेज के आगे एक सौ छियालीस दिन आ गए। अब यहाँ पर हमें जो रेट दी है वो क्या दी है, आठ से तीन बटे चार परसेंट पर एनम दी है, यानी कि तीन सौ साठ एक साल में कितने दिन होते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, यानी तीन सौ पैंसठ डेज के लिए जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो कितनी है, आठ से तीन बटे चार परसेंट है, जिसको हम क्या लिख सकते हैं, तीन सौ पैंसठ साल के लिए जो हमारी रेट ऑफ इंटरेस्ट है चार अट्ठे बत्तीस और तीन पैंतीस, पैंतीस बटे चार परसेंट लिख सकते हैं। तो यहाँ से हम एक सौ छियालीस दिन के लिए अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट लिखना चाहें तो वो क्या होगी, एक सौ छियालीस दिन के लिए रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगी, एक सौ छियालीस बटे तीन सौ पैंसठ इंटू पैंतीस बटे चार परसेंट। तो यहाँ से हम देखेंगे तिहत्तर का मल्टीपल है टू टाइम्स जाएगा और तिहत्तर का मल्टीपल है फाइव टाइम्स जाएगा, और पाँच से ये कितनी बार जाएगा, सात बार जाएगा, और दो से हमारा ये कितनी बार जाएगा, दो बार जाएगा। यानी जो हमारा रेट ऑफ इंटरेस्ट निकल रहा है एक सौ छियालीस दिन के लिए वो कितना निकल, सेवन बाई टू परसेंट यहाँ से निकल रहा है। ठीक है, अब यहाँ पर हम देखेंगे जो हमारा प्रिंसिपल अमाउंट है वो कितना है, अठहत्तर हज़ार है। अब इस अठहत्तर हज़ार का रेट ऑफ इंटरेस्ट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा सिंपल इंटरेस्ट निकल आएगा, यानी एस आई जो होगा वो क्या होगा, सेवन बाई टू परसेंट होगा। अब परसेंट हटेगा तो हंड्रेड आ जाएगा, दो जीरो से हमारी ये दो जीरो चली जाएगी और दो से कितनी बार जाएगा हमारा उनतालीस जीरो तीन सौ नब्बे बार जाएगा। अब सात से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो सात नाम तिरपन तीन हासिल छः हो जाएगा, सात तिया इक्कीस और छः सत्ताईस, यानी जो सिंपल इंटरेस्ट होगा वो कितना होगा, सत्ताईस तीस होगा। अब हमारा प्रिंसिपल जो अमाउंट था वो कितना था, अठहत्तर हज़ार था। अब इस अठहत्तर हज़ार में हम सत्ताईस तीस ऐड कर देंगे तो हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आएगा, यहाँ से यहाँ से साठ सात सौ तीस आएगा, सॉरी यहाँ पर आठ आएगा, अस्सी सात सौ तीस आएगा। अब हमें अप्रोक्सीमेटेड आंसर बताना था नियरेस्ट इंटीजर तक, तो इसके अप्रोक्सीमेट जो आंसर है हमारे पास यहाँ पर यही ऑप्शन अवेलेबल है, क्योंकि ये सभी ऑप्शन जो है यहाँ पर इस अस्सी से काफ़ी ज़्यादा और जो नियरेस्ट है वो यही है हमारे पास आंसर। तो इस तरीके से हमारा जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, अस्सी हज़ार सात सौ तेईस इसका आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि दस महिला किसी कार्य को छः दिन में पूरा कर सकती हैं, छः पुरुष उसी कार्य को पाँच दिन में पूरा कर सकते हैं। यदि सभी पुरुष और महिलाएं एक साथ मिलकर कार्य कराएं तो उन्हें कार्य को पूरा करने में कितने दिन लगेंगे यह हमें बताना है। अब यदि इस क्वेश्चन में आप देखें तो यहाँ पर हमसे क्या कह रहा है कि दस महिला किसी कार्य को छः दिन में और छः पुरुष किसी कार्य को पाँच दिन में कर सकते हैं, और हमें दस महिला और छः पुरुष दोनों साथ मिलकर काम करें तो कितने दिन में काम कर सकते हैं ये हमें बताना है। यदि आप इस क्वेश्चन में ये मान लें कि ये यदि हमारा ए है और ये हमारा क्या है बी है, तो आप इस क्वेश्चन को इस तरीके से लिख सकते हैं कि ए किसी काम को छः दिन में करता है, बी किसी काम को पाँच दिन में करता है, और हमें बताना है कि ए प्लस बी इस काम को कितने दिन में करेंगे, क्योंकि दस महिला और छः पुरुष सभी एक साथ मिलकर काम करेंगे तो कितने दिन में कर सकते हैं, ये हमें बताना है। उसके लिए हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि हमसे क्या पूछा है, ए प्लस बी दोनों मिल जाएंगे तो काम को कितने दिन में करेंगे। तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, उनका एलसीएम लेंगे, क्या आएगा तीस आएगा, छः पंजे तीस और पाँच छः तीस, यानी इफिशियंसी क्या आ जाएंगी पाँच और छः आ जाएंगी। अब टोटल इफिशियंसी क्या होगी हमारे ग्यारह होगी और टोटल वर्क क्या होगा तीस होगा। तो इस तरीके से जो आंसर आएगा क्या है ग्यारह तो नहीं बाईस और आठ बटे ग्यारह, यानी आंसर क्या हो जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि माता ने अपनी पुत्री से कहा सात साल पहले मेरी आयु तुम्हारी तब की आयु से सात गुना थी, यानी सात साल पहले, सात साल पहले जो आयु थी मदर और डॉटर की वो क्या थी सेवन रेशियो वन थी, यानी डॉटर की एज की सेवन टाइम्स थी। अब इसमें आगे कह रहा है कि और अब से तीन वर्ष बाद, यानी तीन वर्ष बाद मेरी आयु तुम्हारी आयु की तीन गुनी हो जाएगी, यानी जो रेशियो होगा मदर और डॉटर का वो क्या हो जाएगा थ्री रेशियो वन हो जाएगा। अब पूछा क्या है इसमें माँ और पुत्री की क्रम से वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए, यानी हमें प्रेजेंट एज बतानी है मदर एंड डॉटर की। तो यहाँ पर हम इस क्वेश्चन को जो सॉल्व करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड से करेंगे। तो उसमें हम क्या करेंगे, जैसे कि हमें यहाँ पर दिख रहा है टाइम का गैप हमारे पास कितना है, ये सात साल पहले का रेशियो दिया है, ये तीन साल बाद का रेशियो दिया है, एक दिया सात साल पहले का, एक दिया तीन साल बाद का। तो हमारे पास जो गैप हो जाएगा कितने साल का हो जाएगा, दस साल का हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे दस दस यहाँ पर रख देंगे। अब आप क्या करोगे, इसका मल्टीप्लाई इसमें करोगे, इसका मल्टीप्लाई इसमें करोगे, तो यहाँ से कितना आ जाएगा सेवन आ जाएगा, ये थ्री आ जाएगा। और सेवन में से जब थ्री घटाएंगे तो हमारे पास कितना बचेगा, चार बचेगा। इस चार की वैल्यू क्या होगी, इसका मल्टीप्लाई इसमें करोगे, इसका मल्टीप्लाई इसमें करोगे, ये कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा दस हो जाएगा। तीस में से दस घटा देंगे तो हमारे पास जो बचेगा वो कितना बचेगा, बीस बचेगा। तो चार की वैल्यू क्या होगी, बीस के बराबर होगी। तो इस एक की वैल्यू क्या आ जाएगी, पाँच आ जाएगी। अब एक यूनिट की वैल्यू हमारे पास पाँच आ गई तो सात यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, पैंतीस होगी, और इस एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, पाँच होगी। अब हमारे पास जो एज ये निकल के आई, ये किस कब की निकल गई, सात साल पहले की निकल गया है। तो क्योंकि हमें यहाँ पर बताने की प्रेजेंट एज और मदर एंड डॉटर, तो प्रेजेंट एज हमें बताने तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें सात ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि सात साल पहले की एज है पैंतीस और पाँच। तो यहाँ पर जो प्रेजेंट एज हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, यहाँ पर बयालीस हो जाएगा, यहाँ पर बारह हो जाएगा। तो जो मदर और डॉटर की एज होगी वो क्या होगी, बयालीस और बारह होगी। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि x square minus seven x plus one की वैल्यू हमें दी है बराबर जीरो है, और एक्स हमारा जीरो और वन के बीच में है। Then what is the value of x square minus one upon x square, ये हमें बताना है। अब क्योंकि हम जानते हैं कि x square minus one upon x square क्या होगा, x minus one upon x into x plus one upon x होगा। A square minus B square वाले फॉर्मूले से इसे जब ओपन करेंगे तो अब यहाँ पर यदि हम एक्स से डिवाइड कर दें तो ये हमारा क्या एक्सप्रेशन बन जाएगा, x minus seven plus one upon x बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से x plus one upon x की वैल्यू क्या निकल के आ जाएगी, सेवन निकल के आ जाएगी। यानी हमें x plus one upon x तो पता चल गया। अब हमें क्या निकालना है, x minus one upon x निकालना है। अब x minus one upon x हम किस तरीके से निकाल सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि x minus one upon x का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है, x plus one upon x का होल स्क्वायर माइनस फोर के बराबर होता है। तो यहाँ से हम देखेंगे सात का स्क्वायर उनचास हो जाएगा, उनचास माइनस चार हो जाएगा, पैंतालीस आ जाएगा यहाँ से, यानी x minus one upon x का होल स्क्वायर क्या आ जाएगा, पैंतालीस आ जाएगा। यहाँ यहाँ से अगर देखेंगे x minus one upon x क्या आ जाएगा, प्लस माइनस अंडर पैंतालीस आ जाएगा। अब यहाँ पर हमें ये देखना होगा कि x minus one upon x हमारा पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। वो हम किससे पता कर पाएंगे, वो हम यहाँ इस वाली कंडीशन से पता कर पाएंगे कि x हमें क्या दिया जीरो और वन के बीच में। जब x हमारा जीरो और वन के बीच में होता है तो x minus one upon x हमारा पॉजिटिव होता है नेगेटिव होता है, ये हमें देखना होगा। इसके लिए आप क्या कर सकते हो, जैसे यदि x minus one upon x को यदि चेक करना है जब हमारा x zero और वन के बीच में है, तो आप इनके बीच की कोई भी वैल्यू यहाँ पर पुट करके देख लो, जो भी इसका साइन आएगा वही साइन आप यहाँ पर लगा दोगे। तो यदि हम x zero और वन के बीच में कोई नंबर लेते हैं, वन बाई टू ले लेते हैं क्योंकि इन दोनों के बीच में है, तो यहाँ पर हम वन बाई टू जब पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, one by two minus one upon one by two, तो ये टू हमारा ऊपर हो जाएगा, तो ये क्या बन जाएगा, one by two minus two बन जाएगा। तो यहाँ से हम देखेंगे माइनस तीन बटे दो आएगा, तो जो हमारा यहाँ पर वैल्यू आ रही है वो माइनस में आ रही है, यानी कि हम ये कह सकते हैं जब हमारा x zero और वन के बीच में होता है तो x minus one upon x हमारा हमेशा हमारा नेगेटिव होता है। तो यहाँ पर जो वैल्यू आएगी हमारी यहाँ पर भी नेगेटिव आएगी, यानी कि x minus one upon x की वैल्यू क्या होगी, माइनस रूट फोर्टी फाइव होगी। अब रूट फोर्टी फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, थ्री रूट फाइव लिख सकते हैं, यानी कि x minus one upon x की वैल्यू क्या होगी, माइनस थ्री रूट फाइव होगी। अब आप क्या करोगे, सिंपली यहाँ पर वैल्यू पुट कर दो, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस थ्री रूट फाइव हो जाएगा, और यहाँ पर x plus one upon x की जगह क्या रख दोगे आप, सेवन रख दोगे, तो ये सेवन आ जाएगा। तो यहाँ से जो आंसर हो जाएगा इक्कीस रूट फाइव हो जाएगा माइनस, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि आर को आर एस को कुछ धनराशि उधार देता है जिस पर एस आर को सत्रह हज़ार रुपये अधिक वापस करता है, यानी कि आर ने एस को कुछ अमाउंट दिया जिसके लिए एस ने जब उसको आर को पे किया तो सत्रह हज़ार अमाउंट ज़्यादा पे किया, ठीक है। एस टी को उतनी ही धनराशि उधार देता है जिस पर टी एस को साढ़े आठ परसेंट अधिक भुगतान करता है, यानी एस ने टी को अमाउंट कुछ पे किया जिसके लिए टी ने एस को साढ़े आठ परसेंट अधिक भुगतान किया, साढ़े आठ परसेंट अधिक भुगतान किया किसको, एस को। अब यहाँ पर करेंगे एस द्वारा उधार ली जाने वाली वह न्यूनतम राशि क्या क्या होगी जिससे उसे इस लेन देन में कोई हानि ना हो। अब यदि उसे इस लेन देन में कोई हानि नहीं हो तो उसके लिए क्या करना होगा हमें, यहाँ पर जितना जितना एस ने अमाउंट are को ज़्यादा दिया था वो यहाँ पर टी से वसूल कर ले तो हमें एस में कोई हानि नहीं होगी। यानी कि एस ने कितना अमाउंट यहाँ पर ज़्यादा दिया था, सत्रह हज़ार ज़्यादा दिया था, और टी से कितना अमाउंट ज़्यादा लिया था, अपने अमाउंट पर साढ़े आठ परसेंट ज़्यादा लिया था। यदि ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे तो एस को ना तो घाटा होगा ना नुकसान होगा। यानी हमें क्या करना होगा, साढ़े आठ परसेंट को किसकी इक्वल रखना होगा, सत्रह हज़ार की इक्वल रखना होगा। तो यहाँ से हमारे साढ़े आठ परसेंट की वैल्यू क्या आ जाएगी, सत्रह हज़ार आ जाएगी। तो यहाँ से हम देखेंगे पॉइंट हटेगा जीरो हो जाएगा, और सत्रह से कितनी बार जाएगा, एक हज़ार बार जाएगा, सत्रह पंजे पचासी, और पाँच से जाएगा दो बार, यानी वन परसेंट की वैल्यू जो आएगी वो क्या आएगी, दो हज़ार आएगी यहाँ से।
अब हंड्रेड परसेंट की वैल्यू क्या होगी, यहाँ से हंड्रेड का मल्टीप्लाई कर देंगे तो दो लाख हो जाएगी हमारी। तो इस तरीके से जो एस का अमाउंट होगा वो क्या होगा, यहाँ पर एस ने जो अमाउंट बोरो किया होगा वो दो लाख का अमाउंट बोरो किया होगा। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि for any acute angle theta sine theta plus sine square theta की वैल्यू क्या वन है, then the value of cos square theta plus cos की पावर फोर थीटा, ये हमें बताना है। अब यहाँ पर आप देखो यदि साइन थीटा को आप ऐसे ही रहने दो और साइन स्क्वायर थीटा को इधर ले जाओ तो ये क्या बन जाएगा, one minus sine square theta बन जाएगा हमारा। ये क्या हो जाएगा, साइन थीटा बराबर one minus sine square theta क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा होता है। तो आप यहाँ से क्या कह सकते हो, जब जब कॉस की पावर जो भी होगी उसका आधी पावर हमारी क्या होगी, साइन की होगी। यानी कि यहाँ पर आप क्या लिख सकते हो, कॉस स्क्वायर थीटा की जगह साइन थीटा लिख सकते हैं। और यहाँ पर कॉस की पावर फोर है तो साइन की पावर कितनी हो जाएगी, इसकी हाफ हो जाएगी, तो क्या हो जाएगी, साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर हमें कॉस स्क्वायर थीटा बराबर क्या दिया, साइन थीटा दिया है। अब sine theta plus sine square theta हमारा किसके बराबर है, ये वन के बराबर है, तो इसकी वैल्यू भी क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि दो संख्याओं का योग दिया है, मान लीजिए दो संख्या क्या है, ए प्लस बी है, ए और बी है, तो यहाँ पर ए प्लस बी हमें क्या दिया है, नाइन्टी एट हमें दिया है। दो संख्याओं का अंतर दिया है ट्वेंटी एट, यानी कि ए माइनस बी हमें कितना दिया है, ट्वेंटी एट दिया है। कह रहा है कि दो संख्याओं में से एक संख्या ज्ञात कीजिए, कह रहा है कि हमें एक संख्या बतानी है कोई भी। तो जब हम जानते हैं कि जब कभी भी हमें इस टाइप का इक्वेशन दिया हो, ए प्लस बी दिया हो, ए माइनस बी दिया हो, तो ए की वैल्यू जो होती है वो क्या होती है, दोनों को जोड़ के हम क्या कर देते हैं, आधा कर देते हैं, यानी ninety eight plus twenty eight by two होगी ए की वैल्यू। और बी की वैल्यू क्या होगी, दोनों को घटा के आधा कर देंगे, ninety eight minus twenty eight divide by two. तो यहाँ से जो वैल्यू आएगी आठ आठ सोलह की छः यहाँ से लेकर हो जाएगी एक सौ बारह बटे दो, यानी एक सौ छब्बीस बटे दो। तो यहाँ से दो से डिवाइड करेंगे, दो छः बारह, दो तीन छः, यानी ए की वैल्यू यहाँ पर तिरसठ आ जाएगी। और यहाँ से क्या हो जाएगा, सत्तर बटे दो क्या हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा। अब हम देखेंगे इन दोनों में से कौन सा ऑप्शन हमारे, कौन सा वैल्यू हमारे इन ऑप्शन में है, तो केवल पैंतीस हमारा इस ऑप्शन में है। तो इस तरीके से पैंतीस हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इसका। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि the following pie chart shows the annual expenditure on different items, what is the minimum angle in the given pie chart. हमें बताना है कि मिनिमम एंगल क्या होगा। तो मिनिमम एंगल हमें किससे मिलेगा, मिनिमम परसेंट से मिलेगा। तो यहाँ पर हम देखेंगे सबसे मिनिमम परसेंट हमारा क्या है, टेन परसेंट है, यानी इन दोनों के लिए हमारा क्या होगा, मिनिमम एंगल होगा। अब क्योंकि हम जानते हैं कि टोटल हमारा कितना है, हंड्रेड परसेंट है, टोटल हमारा क्या है, हंड्रेड परसेंट है, और ये टोटल हमारा तीन सौ साठ डिग्री भी है, यानी हंड्रेड परसेंट की वैल्यू हमारी क्या है, तीन सौ साठ डिग्री के बराबर है। तो टेन परसेंट की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ से जीरो से एक जीरो काटेंगे छत्तीस डिग्री आ जाएगी। हंड्रेड परसेंट की वैल्यू तीन सौ साठ डिग्री है तो टेन परसेंट की वैल्यू क्या आ जाएगी, छत्तीस डिग्री आ जाएगी यहाँ से। और हमें इस टेन परसेंट की वैल्यू ही बतानी थी क्योंकि टेन परसेंट ही मिनिमम एंगल सब्टेंड करेंगे। तो इस तरीके से छत्तीस क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि the salaries of a father mother daughter are in the ratio two ratio three ratio five, दो तीन पाँच का अनुपात इनकी सैलरीज का। अब कह रहा है what will be the ratio of their salaries and there was an increase of fifteen percent, ten percent, twenty percent respectively. ठीक है, यदि सैलरी पंद्रह परसेंट इंक्रीज कर जाएगी तो न्यू सैलरी क्या होगी, पंद्रह परसेंट फिर इंक्रीज कर जाए तो क्या हो जाएगी, एक सौ पंद्रह परसेंट हो जाएगी, अपनी वैल्यू का एक सौ पंद्रह परसेंट हो जाएगी, यानी हंड्रेड प्लस फिफ्टीन। ठीक है, अब यहाँ पर इसकी सैलरी दस से इंक्रीज कर जाएगी तो क्या हो जाएगी, एक सौ दस परसेंट हो जाएगी, तीन का एक सौ दस परसेंट हो जाएगी, hundred plus ten one one ten हो जाएगा, वन वन जीरो हो जाएगा। ठीक है, अब ये इसकी सैलरी बीस परसेंट से इंक्रीज कर जाएगी तो क्या हो जाएगी, एक सौ बीस परसेंट हो जाएगी। तो जो नया रेशियो बनेगा वो क्या बनेगा, दो इंटू एक सौ पंद्रह रेशियो तीन इंटू एक सौ दस रेशियो पाँच इंटू एक सौ बीस, ये हमारा नया रेशियो बनेगा। अब पाँच से इसको कैंसिल करेंगे तो ये तेईस बार जाएगा हमारा, पाँच से देखेंगे कितनी बार जाएगा, बाईस बार जाएगा, पाँच से कितनी बार जाएगा, चौबीस बार जाएगा। अब दो से हमारा कितनी बार जाएगा, ये ग्यारह बार जाएगा, और दो से हमारा ये कितनी बार जाएगा, बारह बार जाएगा। तो रेशियो हमारा क्या निकल के आएगा, ट्वेंटी थ्री, थर्टी थ्री और साठ, ये हमारा रेशियो होगा। इस तरीके से आंसर ये हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि if in triangle A B C and D E F, ये हमें यहाँ पर एक रेशियो दिया है, A B upon D E बराबर क्या है, B C upon F D है, then they will be similar when. अब यहाँ पर मैं बताना है कि ये सिमिलर होंगे कब, जब हमारी इनमें से कौन सी कंडीशन फुलफिल होगी। तो आपको हमेशा एक चीज़ याद रखनी है, जब कभी भी आपको इस टाइप का कुछ दिया हो कि ए बी अपॉन डी और B C upon F D और आपको इन दोनों को सिमिलर बनाना है, तो आप क्या करोगे, जो हमारा इन दोनों में कॉमन है, ए बी और बी सी में क्या कॉमन है, बी कॉमन है हमारा, तो बी को क्या करोगे आप पास पास लिख दोगे। तो जैसे यहाँ पर हमारा बी हमारा पास लिखा हुआ है तो इसमें हमें कोई चेंज करने की ज़रूरत नहीं। अब यहाँ पर हम देखेंगे हमारे पास क्या कॉमन है, यहाँ पर डी कॉमन है। अब डी को पास लिखना होगा तो यहाँ पर एक डी लिखना होगा, एक यहाँ पर डी लिखना होगा। तो यहाँ पर डी लिखेगा तो यहाँ पर ई आएगा, और यहाँ पर डी लिखोगे तो यहाँ पर एफ आएगा। यानी जो हमारे बन जाएंगे वो क्या बन जाएंगे, ए बी सी बन जाएगा ट्रायंगल, एक बन जाएगा ई डी एफ। अब हम कहना चाहेंगे जब ये हमारा रेशियो इस तरीके से बराबर है तो हम कह सकते हैं हमारे जो ट्रायंगल होंगे वो ए बी सी सिमिलर होगा ट्रायंगल ई डी एफ के, यानी कि हम कहेंगे triangle A B C similar है ट्रायंगल ई डी एफ के। अब क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो ये हमारा बी एंगल किसके बराबर होगा, एंगल डी के बराबर होगा, ए एंगल एंगल ई के बराबर होगा, सी एंगल एंगल एफ के बराबर होगा। तो इस तरीके से इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी एंगल किसके बराबर होगा, डी के बराबर होगा। तभी ये ट्रायंगल क्या होंगे, सिमिलर ट्रायंगल होंगे। आपको हमेशा इस टाइप से ही बनाना है कि आपको कॉमन वाले पास रखने हैं, और जहाँ कॉमन वाले पास ना दिया हो तो आप क्या करोगे, उनको पास लेके आओगे। जैसे यहाँ पर डी ई दिया था, यहाँ एफ डी दिया था, कॉमन वाले क्या है, डी है, तो डी आपने यहाँ रखना पड़ेगा, तभी आप सिमिलर कह पाओगे कि ए बी सी हमारा सिमिलर होगा ट्रायंगल ई डी एफ। जिस तरीके से आप इस टाइप के क्वेश्चन को कर सकते हो।
अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि आठ पुरुष किसी कार्य को दस दिन में पूरा कर सकते हैं, दस महिला उसी कार्य को बारह दिन में पूरा कर किया जा सकता है। यदि उस कार्य को करने के लिए चार पुरुष और चार महिलाओं को लगाया जाए तो कार्य कितने दिनों में पूरा होगा यह हमें बता, यानी कि एट मैन टोटल वर्क बराबर दिया है, एट मैन किसी काम को दस दिन में पूरा कर सकते हैं, टेन वुमन उस कार्य को ट्वेल्व डेज में पूरा कर सकते हैं, कर सकती हैं। तो यहाँ से मैन अपॉन वुमन की इफिशियंसी निकालें रेशियो, तो क्या हो जाएगी, मैन अपॉन वुमन की इफिशियंसी क्या हो जाएगा रेशियो। तो यहाँ से हम देखेंगे टेन से तो हमारा टेन चला जाएगा, यहाँ पर हमारा ट्वेल्व होगा, यहाँ पर हमारा टेन एट नीचे आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा इस तरीके से हो जाएगा। चार से अगर हम कैंसिल करेंगे चार तीन बारह, चार दूनी आठ, तो हमारा रेशियो जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा तीन रेशियो दो हो जाएगा, यानी मैन की इफिशियंसी तीन यूनिट हो गई, वुमन की इफिशियंसी दो यूनिट होगी। अब टोटल वर्क हम बताना चाहें तो हम क्या कर सकते हैं, एम की वैल्यू इसमें रख सकते हैं या डब्ल्यू की वैल्यू इसमें रख सकते हैं। तो एम की वैल्यू इसमें रखेंगे तो क्या हो जाएगा, total work eight into three into ten हो जाएगा, यानी टोटल वर्क क्या होगा हमारा आठ इंटू तीन इंटू दस हो जाएगा। अब हमें बताना है कि चार पुरुष और चार महिला इस कार्य को कितने दिन में कर सकती हैं, तो हमें फोर मैन और फोर वुमन की इफिशियंसी निकालनी होगी। अब एक मैन और एक वुमन की इफिशियंसी यहाँ पर दिया तो चार की निकालनी है तो चार का यहाँ मल्टीप्लाई करना होगा, चार का यहाँ पर मल्टीप्लाई करना होगा, तो क्या हो जाएगा बारह यहाँ से हो जाएगा और आठ नीचे से हो जाएगा, यानी टोटल इफिशियंसी कितनी आएगी ट्वेंटी आएगी। तो हम क्या करेंगे ट्वेंटी से इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारा जो टाइम निकल के आ जाएगा। अब देखेंगे कितनी बार जाएगा, दो बार जाएगा, दो से कितनी बार जाएगा, चार बार जाएगा, यानी क्या आ जाएगा यहाँ से आंसर बारह आ जाएगा। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि what is the number of common tangent that can be drawn to two circle that touch each other externally. कह रहा है कि दो सर्कल यदि एक दूसरे को एक्सटर्नली टच करते हैं तो नंबर ऑफ टेंजेंट हमारे कितने होंगे ये हमें बताना है। अब क्लियरली आप यहाँ पर देख सकते हैं एक हमारा टेंजेंट ये हो जाएगा, एक हमारा टेंजेंट ये हो जाएगा और एक हमारा टेंजेंट इनके बीच से होकर चला जाएगा इस तरीके से। तो हमारे जो नंबर ऑफ टेंजेंट होंगे वो क्या होंगे, एक दो तीन, तो ये हमारे तीन नंबर ऑफ टेंजेंट हो जाएंगे इस केस में। अब इसके, इस क्वेश्चन में कह रहा है कि which of the numbers among these numbers is divisible by eleven. हमें बताना है कि इन नंबर में से कौन से नंबर हमारे इलेवन से डिविजुअल है। अब हम जानते हैं कि इलेवन की हम डिविजिबिलिटी किस तरीके से चेक करते हैं। हम क्या करते हैं, ऑल्टरनेट वाले नंबर्स का सम लेते हैं, ऑल्टरनेट वाले नंबर्स का सम लेंगे, फिर अगेन जो दूसरा वाला ऑल्टरनेट नंबर्स हमारे बनेंगे ये वाले, हम इनका सम लेंगे और उनका डिफरेंस कर देंगे। यदि ये डिफरेंस हमारे इलेवन से डिविजुअल हो जाएगा तो हम कहेंगे ये नंबर हमारे इलेवन से डिविजुअल है। तो ये हमारे यहाँ पर स्ट्रेटजी होती है इलेवन की डिविजिबिलिटी चेक करने की। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर जब ऑल्टरनेट नंबर का सम करेंगे तो क्या करेंगे, ये चार हो जाएगा, चार और नौ तेरह हो जाएगा, तेरह और नौ कितना हो जाएगा यहाँ से बाईस हो जाएगा, यहाँ पर सम हमारा बाईस आया। अब दूसरे वाले ऑल्टरनेट नंबर का करेंगे तो पाँच और दो सात और सात पाँच बारह, यानी हम क्या करेंगे इसका डिफरेंस ले लेंगे इस तरीके से। अब इनका डिफरेंस क्या आएगा, यहाँ पर टेन आएगा। अब टेन हमारा इलेवन से डिविजन नहीं होता तो ये हमारा नंबर इलेवन से डिविजन नहीं होगा, ठीक है। अब अगला वाला नंबर चेक करेंगे, हम इसका सम करेंगे, ये क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, तीन नौ बारह और बारह और नौ कितना हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा, यानी यहाँ पर इक्कीस आ जाएगा माइनस। आप इस वाले का करेंगे तीन और दो पाँच, पाँच और पाँच दस, तो आप यहाँ पर माइनस टेन करो, तो इनके बीच का डिफरेंस कितना आ रहा है, इलेवन आ रहा है। अब क्योंकि इलेवन हमारा इलेवन से डिवीजन होता है, यानी ये वाला नंबर हमारा इलेवन से डिवीजन हो जाएगा, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ये वाला आंसर हो जाएगा इसका nine five two nine five nine two double three zero, nine five nine two double three zero. क्योंकि एक ही ऑप्शन सही होगा तो हमें आगे की ऑप्शन चेक करना, आगे की ये दोनों नंबर्स हमें चेक करने की जरूरत नहीं है, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में क्या है कि सुशांत छः मिनट में बारह पेज टाइप कर सकती है, मैरी बारह मिनट में छः पेज टाइप कर सकती है, एक साथ काम करते हुए वे बत्तीस मिनट में कितने पेज टाइप कर सकेंगे ये हमें बताना है। अब यहाँ पर हमें दे रहा है कि दिया है कि छः मिनट में बारह पेज टाइप कर सकती है, तो जो सुशांत की इफिशियंसी होगी वो क्या होगी, ट्वेल्व अपॉन सिक्स होगी, वर्क अपॉन टाइम, क्योंकि हमारा क्या होता है, वर्क बराबर एफिशिएंसी इंटू टाइम होता है, तो एफिशिएंसी क्या आ जाएगी, वर्क अपॉन टाइम हो जाएगी, ठीक है। यानी सुशांत की एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, दो यूनिट आ जाएगी। अब यहाँ से मैरी की एफिशिएंसी हम बताना चाहें तो क्या होगा, वर्क कितना छः पेज किया उसने, टाइम कितना लिया, बारह मिनट का टाइम लिया, तो यहाँ से जो आ जाएगी एफिशिएंसी क्या आ जाएगी, वन बाई टू आ जाएगी। यानी सुशांत की एफिशिएंसी टू यूनिट होगी, मैरी की एफिशिएंसी one by two unit होगी। अब आगे कह रहा है कि working together how many pages can they type in thirty two minute. अब वर्क बराबर क्या होता है, एफिशिएंसी इंटू टाइम होता है। अब दोनों की एफिशिएंसी मिलाकर कितनी आ जाएगी, two plus one by two आ जाएगी। और टाइम हमें जो दिया है कितना दिया, बत्तीस मिनट का दिया है। अब बत्तीस का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे क्या हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा, और यहाँ पर बत्तीस का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। अब चौंसठ और सोलह क्या होता है हमारा, अस्सी होता है। तो यानी वो कितने पेजेस टाइप कर सकती हैं, अस्सी पेजेस टाइप कर सकती हैं। अब इस क्वेश्चन में दिया कि टू कॉट एक्स की वैल्यू क्या फाइव है, और हमें पूछा है कि what is the value of this expression, ये हमें बता रहा है। तो यहाँ से हम कॉट एक्स को क्या लिख सकते हैं, फाइव बाई टू लिख सकते हैं। अब क्योंकि कॉट एक्स बराबर क्या होता है, cos x upon sine x होता है हमारा, यानी cos x upon sine x की वैल्यू क्या आ जाएगी, फाइव बाई टू आ जाएगी। यानी कॉस एक्स की वैल्यू टू फाइव यूनिट होगी और साइन एक्स की वैल्यू टू यूनिट होगी। यहाँ से हम ये कह सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यही वैल्यू पुट कर देंगे, कॉस की जगह फाइव साइन की जगह टू, कॉस की जगह फाइव साइन की जगह टू। तो हम इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे कि दस माइनस दो हो जाएगा ये, और यहाँ पर दस प्लस दो हो जाएगा ये एक्सप्रेशन। तो यहाँ पर क्या बचेगा हमारे पास, आठ बचेगा, यहाँ पर बारह, चार दूनी आठ, चार दिए बारह, यानी आंसर क्या होगा इसका, दो बटे तीन इसका आंसर होगा। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि ये गीजर का अंकित मूल्य हमारा ये है और दुकानदार इस पर चार परसेंट की छूट देता है, तो गीजर का विक्रय मूल्य क्या आप कीजिए, ये हमें बताना है, यानी सेलिंग प्राइस बताना है। अब हमारा जो मार्क प्राइस था वो कितना था, नाइन्टी फोर हंड्रेड था। जब चार परसेंट की इसमें छूट दे दी जाएगी, इसकी जो वैल्यू बचेगी वो कितनी बचेगी, हंड्रेड में से फोर चला जाएगा, कितना बचेगा, नाइन्टी सिक्स परसेंट इसकी वैल्यू बचेगी। यानी जो सेलिंग प्राइस होगा वो क्या होगा, नाइन्टी फोर हंड्रेड का नाइन्टी सिक्स परसेंट होगा। अब यहाँ से हम देखेंगे ये दो जीरो हमारे इस परसेंट से कैंसिल हो जाएंगे, यानी हाँ जो सेलिंग प्राइस होगा वो क्या होगा, ninety four into ninety six होगा।
तो ये हो जाएगा, यानी इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन ही हमारा आंसर होगा। अब इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन हम किस तरीके से कर सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि जब कभी भी हमें इस टाइप के नंबर दिए हो कि जिनके बीच में एक नंबर का गैप हो, जैसे कि हमारे कॉन्जिक्यूटिव नंबर होते हैं चौरानवे, पचानवे, छियानवे, और आपको मल्टीप्लिकेशन करवाया जाए चौरानवे और छियानवे का, तो उनका जो मल्टीप्लिकेशन होता है वो क्या होता है, इनके बीच की संख्या, इनके बीच की संख्या क्या होती है, नाइन्टी फाइव होती है, उसका स्क्वायर माइनस वन कर देंगे आप। अब पचानवे का स्क्वायर क्या होता है हमारे पास, नब्बे पच्चीस होता है माइनस वन, तो यहाँ से इसका आंसर क्या आ जाएगा, नब्बे चौबीस इसका आंसर आ जाएगा। आपको हमेशा याद रखना है जब कभी भी इस टाइप का नंबर हो, जैसे मान के चलो एग्जाम्पल के तौर पे हमसे अगर मल्टीप्लाई करवाए कोई तैंतीस इंटू पैंतीस का, तो इनके बीच का जो मल्टीप्लिकेशन होगा वो क्या होगा, इनके बीच की संख्या क्या है, चौंतीस है, चौंतीस का उसका माइनस वन हो जाएगा। तो इस तरीके से मल्टीप्लिकेशन काम करता है। आप डायरेक्टली भी मल्टीप्लाई कर सकते थे, जैसे अगर आपको नहीं हिट करता कि किस तरीके से ये हुआ है तो आप डायरेक्टली भी मल्टीप्लाई करते तब भी इसका आंसर यही आता, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि in one fifty rupees B buys ten pen for eight each, ten erasers for five each and some sharpeners for four each, what is the average price per item in rupees, हमें बता रहा है। तो यहाँ से हम देखेंगे, हमें यहाँ पर दिया कि उसने दस पेन खरीदे और प्रत्येक पेन की कीमत आठ रुपये थी, यानी उसने पेन पर कितने का खर्चा किया, अस्सी का खर्चा किया। इरेजर पर कितने का खर्चा किया, दस इरेजर खरीदे, पाँच का एक इरेजर है तो दस पंजे पचास, यानी पचास का यहाँ पर खर्चा किया। यानी इन दोनों को मिला के टोटल खर्चा अगर आप देखें तो कितने का किया, अस्सी प्लस पचास कितना किया, एक सौ तीस रुपये का किया। और टोटल शार्पनर को मिला के इन तीनों चीज़ों पर उसने कितने का खर्चा किया, एक सौ पचास का खर्चा किया। यदि हम इन दोनों के खर्चे को निकाल तो शार्पनर वाला खर्चा हमारा निकल के आ जाएगा, वो किसके बराबर होगा, बीस के बराबर होगा। जब एक सौ पचास में से एक सौ तीस जाएगा तो कितना आएगा, बीस आएगा। और ये बीस किसके बराबर होगा, क्योंकि एक शार्पनर की कीमत कितनी है, चार है, और मान के चलो एन शार्पनर उसने खरीदे तो ये किसके बराबर होगा, फोर एन के बराबर होगा बीस। तो एन की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी किसके बराबर, पाँच के बराबर। यानी उसने शार्पनर जो खरीदे होंगे वो कितने खरीदे होंगे, पाँच खरीदे होंगे। ठीक है, अब यहाँ पर क्योंकि हमें ये तो बताना नहीं, हमें बताना है कि एवरेज प्राइस पर आइटम कितना है। तो एवरेज हमारा क्या होता है, एवरेज होता है हमारा sum upon number of observation, ये होता है एवरेज। अब यहाँ पर उसने जो टोटल खर्चा किया वो कितने का किया, एक सौ पचास रुपये का किया। तो यहाँ पर हम क्या रख देंगे, एक सौ पचास रख देंगे। अब टोटल नंबर हमारे पास कितने हो जाएंगे, ये एन की वैल्यू हमने यहाँ पर इसलिए निकाली क्योंकि हमें नहीं पता था कि शार्पनर कितने हैं, और जब तक हमें शार्पनर की वैल्यू नहीं पता चलती कितने उसने शार्पनर खरीदे, हम नहीं बता पाते कि टोटल उसने कितने आइटम खरीदे। अब यहाँ पर हम बता सकते हैं कि हमें मालूम है कि शार्पनर उसने कितने खरीदे, इरेजर उसने कितने खरीदे, पेन उसने कितने खरीदे, तो हम बता सकते हैं कि यहाँ पर हमारी टोटल जो आइटम उसने खरीदे वो कितने खरीदे। दस ये हो जाएगा, दस ये हो जाएगा, बीस हो जाएगा, बीस पाँच पच्चीस, यानी नंबर ऑफ आइटम उसने कितने खरीदे, पच्चीस खरीदे। तो पच्चीस से आप डिवाइड करोगे तो कितनी बार जाएगा, छः बार जाएगा, तो ये इसका आंसर हो जाएगा।
अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि the area of the the area of the sector of a circle of radius seven centimetre and central angle sixty degree is. अब यहाँ पर हमें बताना है कि जो सेक्ट यहाँ पर एक सेक्टर है जिसकी रेडियस हमारी सेवन सेंटीमीटर दी और सेंट्रल एंगल क्या साठ डिग्री है। अब क्योंकि हम जानते हैं कि area of sector of circle of central angle theta क्या होता है, थीटा अपॉन तीन सौ साठ degree into pi r square, ये हमारा एरिया होता है। अब थीटा में कितना दिया, साठ डिग्री दिया, तो यहाँ पर साठ हो जाएगा, यहाँ तीन सौ साठ हो जाएगा। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात हमें दे ही रखी है ये यहाँ पर, और आर की वैल्यू हमें सात दी है, तो ये क्या हो जाएगा, सेवन इंटू सेवन हो जाएगा। अब एक सेवन से ये सेवन चला जाएगा, ये कितनी बार जाएगा, छः बार जाएगा, दो से कितनी बार जाएगा, तीन बार जाएगा, दो से कितनी बार जाएगा, ग्यारह जाएगा, यानी ग्यारह सत्तर क्या हो जाएगा, सतहत्तर हो जाएगा बटे तीन, यानी आंसर क्या आ जाएगा, सतहत्तर बटे तीन, इसका आंसर आ जाएगा। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है the speed of a boat down the stream is one twenty five percent of the speed in still water. ठीक है, यहाँ पर हमसे कह रहा है कि डाउन स्ट्रीम वाली स्पीड है वो जो बोट की जो स्टिल वाटर में स्पीड होती है उसका एक सौ पच्चीस प्रतिशत है। अब एक सौ पच्चीस परसेंट की वैल्यू हमारी क्या होती है, एक सौ पच्चीस बटे हंड्रेड, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, यानी पाँच बटे चार होती है। अब हमारी डाउन स्ट्रीम स्पीड होती है वो क्या होती है, एक्स प्लस वाई होती है। जो नॉर्मल स्पीड होती है बोट की वो क्या होती है, एक्स होती है इन स्टिल वाटर। अब हमसे कह रहा है कि स्टिल वाटर में जो स्पीड है उसका एक सौ पच्चीस परसेंट है। अब कंपेरिजन हमारा किससे हो रहा है, स्टिल वाटर वाली स्पीड से हो रहा है, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ये चार हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा, पाँच यूनिट हो जाएगा। अब एक्स हमारा चार है, एक्स प्लस वाई हमारा पाँच है, तो वाई की वैल्यू यहाँ से क्या आ जाएगी, वन यूनिट आ जाएगी। अब आगे इस क्वेश्चन में कह रहा है कि if the boat takes thirty minute to cover twenty kilometre in still water, कह रहा है कि स्टिल वाटर में बीस किलोमीटर डिस्टेंस को ट्रेवल करने में तीस मिनट का समय लेती है। तो यहाँ पर ये जो हमारी स्पीड हम यहाँ से निकाल सकते हैं, यहाँ से हमारी स्पीड हम निकाल सकते हैं कि स्टिल वाटर में उसकी स्पीड क्या होगी बोट की। तो स्टिल वाटर में जो स्पीड होती है वो हमारी एक्स होती है, यानी एक्स की वैल्यू यहाँ से हमारी निकल आ जाए निकल जाएगी। तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, डिस्टेंस अपॉन टाइम। ये क्या दिया, ट्वेंटी किलोमीटर किलोमीटर दिया है और टाइम हमें कितना दिया, तीस मिनट का टाइम दिया है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, तीस मिनट कर देंगे। अब क्योंकि ये हमारा मिनट में तो उसको आवर्स में कन्वर्ट करेंगे, तीस अपॉन साठ हो जाएगा, यानी यहाँ से हम देखेंगे क्या हो जाएगा, तीस बीस इंटू साठ अपॉन तीस हो जाएगा। तीस से कितनी बार जाएगा, दो बार जाएगा, और बीस दूनी चालीस, यानी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, चालीस किलोमीटर पर आवर आ जाएगी। अब चार की वैल्यू हमारे किसके बराबर होगी, चालीस के बराबर होगी, यानी एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दस हो जाएगी। तो एक की वैल्यू दस हो जाएगी, तो इसे एक की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दस किलोमीटर पर आवर हो जाएगी। यानी हमारे पास जो स्पीड होगी एक्स की कितनी होगी, चालीस किलोमीटर पर आवर होगी, और वाई की वैल्यू कितनी होगी, दस किलोमीटर पर आवर होगी। अब आगे इस क्वेश्चन में पूछा है then how much time will it take to cover fifteen kilometre up stream. हमें बताना है कि पंद्रह किलोमीटर अप स्ट्रीम को चलने में उसने कितना समय लिया। ठीक है, अब अप स्ट्रीम वाली स्पीड जो हमारी होती है वो क्या होती है, हमारी होती है एक्स माइनस वाई होती है, यानी चालीस माइनस दस हो जाएगी, कितनी हो जाएगी, तीस हो जाएगी यहाँ। यानी अप स्ट्रीम स्पीड जो होगी हमारी क्या होगी, तीस किलोमीटर पर आवर होगी। डिस्टेंस हमें कितनी ट्रेवल करनी है, पंद्रह ट्रेवल करनी है, तो पंद्रह बटे तीस ये क्या हो जाएगा हमारा टाइम हो जाएगा अप स्ट्रीम वाली डिस्टेंस को कवर करने में। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ से वन बाई टू हो जाएगा इस तरीके से। तो ये हमारा क्या आंसर हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि number of mobile SIM card in four state slash union territories are given in the bar diagram, study the diagram and answer the questions. ठीक है, यहाँ पर कह रहा है कि in Delhi the ratio of B S N L SIM card and Airtel SIM card sold is. कह रहा है कि दिल्ली में, यहाँ पर हम बिहार दिया, यूपी दिया, दिल्ली दिया, पंजाब दिया, तो हमें दिल्ली के लिए बताना है। ठीक है, तो हमारा ये हो जाएगा। अब कह रहा है कि B S N L SIM card और एयरटेल सिम कार्ड का रेशियो क्या होगा। बी एस एन एल वाला क्या येलो है, इस वाले सिम कार्ड को, एयरटेल वाला क्या है ये वाला, यानी इस इन दोनों के बीच का हमें सम रेशियो बताना है, इन दोनों के बीच का हमें क्या बताना है, रेशियो बताना है। तो यहाँ पर ये जो ये जो वैल्यू है कितनी हमारे पास देखेंगे तो ये हमारे पास दस है, यानी बी एस एन एल की जो सिम कार्ड है वो कितनी है, दस यूनिट है, और एयरटेल की जो सिम कार्ड है ये वैल्यू हमारी कितनी है, बीस है, तो वो कितनी है, ट्वेंटी यूनिट है। तो यहाँ से जो रेशियो आएगा क्या आएगा, वन रेशियो टू आ जाएगा। तो इस तरीके से इसका आंसर क्या हो जाएगा, ये इसका आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने सभी पच्चीस क्वेश्चन आज की वीडियो में कंप्लीट किए हैं। तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।